इस टैंपलेट्स पर क्लिक करोगे तो यह काफी सारे आपको दिख रहे हैं तो यह सारे CLI है ठीक है कि 120 GB कैसपास की file है 12100MB कैसपास की file हो गी है है यह ईपकी file दाउनलोड हो गयी थिक है Task okay साइज केता है 125 है 125 MB का साइज है तो यह फाइल आपको मिल गई अब आप इससे आप create ct पे क्लेक कर सकते हैं किस पे create ct container ठीक है यह virtual machine नहीं है यह container कहते है परक्या होता है आप अब भी थोड़े देर में डाइग्राम से बताता हूं आपको एस में इस पे पोस्टेम ते शोड़े में उट से बताता है यह थोड़े नहीं है एड़े एक में अब भी यह सुलो ठीक है यह'क नुदेनर करेंगे हैं हम यह पे पासवर्ट प्सक्तास्वर्ट नेक्स्ट template जो अभी हमने download किया अब हम लगाएंगे यहाँ पर next इदे को यह सिर्फ RGB की hard disk file ले रहा है next एक और 512 MB RAM next dhcp next finish finish तुरे टास्क ओके हो गया एक हो यहाँ पर एक कंटेनर क्रियेट हो गया है इस पर क्लिक करेंगे पर कंसोल पर स्टार्ट पर यहाँ पर आप टाइप करेंगे रूट और एंटर करेंगे जो पास्वर्ड अभी आपने टाइप की बनाया है अपना क्रियेट सीटी पर क्लिक करने के बाद वो पास्वर्ड आप यहाँ पर टाइप करेंगे और लेकिन वो टाइप होता हुआ नहीं दिखेगा आपके ठीक है आप इसके अंदर आ चुके यह आपका रेडी है मशीन आप इसे यूज कर सकते हैं ठीक है और यह आपकी जी यूआई वाली है ठीक है तो वी एम पर क्लिक करते हैं तो पूरा जी यूआई जैसे आपका वर्चुल मशीन वी एम वर्क स्टेशन में बनाते हैं वर्चुल बाक्स में बनाते हैं वैसा ही बनेगा लेकिन create CT करते हैं, container बनाते हैं तो इस तरीके से आपको दिखेगी, ये rest resources कैसे ले पाता है इसने लिया 2GB RAM इसने लिया 2GB RAM इसने लिया 2GB RAM तो 6GB RAM रियूज हो गया है यहाँ पर container जो कि मैंने आपको बता दिया ठीक है, और इसके अंदर आप काम कर सकते किसी को कोई doubt यहाँ पर तो पूछ लो container कैसे बनाना है container कैसे बनाना है, ठीक है मैं इसको फट आता हूँ, बेरे इसको बंद कर देता हूँ shutdown कर दूटेंगे ठीक है, दुबारा जाएंगे local PVE पर CT templates में click करोगे templates पर click करोगे और यहाँ से अपना जोनसा आपको बनाना है उस पर click करके download कर लोगे ठीक है, download होने के बाद आपको इस तरीके से दिखेगा यह create container पर जाओ उसमें से कोई भी Linux ले सकते हो, आपको चलानी आनी चीए उसकी commands पता हो तभी लोग है आपको Ubuntu की commands पता है अभी तक ठीक है तो Ubuntu की commands ले लो Ubuntu ले लो Ubuntu की commands वही ना जो Linux CT पर click करना Post name देजेना template set कर लेना RGB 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 आपके hard space यूज़ कर रहा है local LVM वाली drive में से नेक्स पांसोब